Tejas Classes में आपका स्वागत है। उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2020 तक बिहार में जितने भी एग्जाम हुए हैं उसमें टोटल 12000 प्रश्न बनते हैं, जिसका यह पार्ट 19 है। इससे पहले हम लोग इसका 18 पार्ट तक डिस्कस कर चुके थे, जिसमें 1700 प्रश्न तक चर्चा किए थे। आज 1701 से 1800 तक का हम लोग बात करेंगे। यह सीरीज रोज रात आपको 8 बजे मिलता है। इसको हम लोग वन लाइनर के तर्ज पे एज ए क्विक रिवीजन की तरह देखेंगे, चूंकि यह सीरीज 12 या 13 मिनट के बीच में होता है, ठीक है। इस सीरीज को लगाने के बाद आप यह सीखेंगे कि हम मतलब क्या पढ़े और क्या छोड़े, और इससे पहले आप क्या पढ़ते थे, टीचर आपको कैसे हार्ड क्वेश्चन के नाम पे आज तक डराते आया है, और एग्जाम में क्या एक्चुअल क्वेश्चन होता है, ठीक है। आप ये भी देखोगे कि हाँ कितना क्वेश्चन रिपीटेटिव होता है। एक चीज़ और दोस्त, मैं भी आ, लड़का हूँ, मेरे भी घर में मेरी भी फैमिली है, तो मेरे घर में मेरे भैया का कल इंगेजमेंट था, इसलिए कल आपको वीडियो नहीं मिला था। मुझे लगा कि मैं रिकॉर्ड करके डाल दूंगा, बट मैं उसमें नहीं काम कर पाया, ठीक है। तो इसलिए कल के लिए अगर आप लोगों को थोड़ा सही हो तो उसके लिए आप लोग मुझे भी थोड़ा देखो, ठीक है, और कॉपरेट करो। चलो, यदि आप BPSC, बिहार दरोगा मेंस, Enforcement दरोगा, Bihar SSC inter level mains, Amin, ASI steno, BSSC third CGL, Bihar police, state या ctet, इसका एग्जाम देने जा रहे हो या इसका प्रिपरेशन करने जा रहे हो तो यह वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। और देखो कौन क्या बोलता है, हार्ड क्वेश्चन इजी क्वेश्चन मत देखो यार, आप देखो एग्जाम में क्या आया है उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करो। चलो आज का पहला प्रश्न है, देखो इससे पहले ये शेड्यूल है, अब ये शेड्यूल के हिसाब से ही होगा, एक दो दिन में बिजी था। चलो आज का पहला प्रश्न है, कौन सा बायोटिक फैक्टर रखे हुए भोजन को खराब करता है? तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी हो जाता है। अगला प्रश्न है, जहरीले पदार्थों को क्या कहा जाता है? तो जहरीले पदार्थों को टॉक्सिन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बीसीजी का टीका किस रोग के लिए प्रयोग होता है? तो टीबी रोकथाम के लिए। आपको कॉमेंट करके बताना है बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है। अगला प्रश्न है, एड्स की बीमारी कैसे फैलती है? तो एड्स की बीमारी वायरस के द्वारा फैलती है। अगला प्रश्न है, किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह हैं? तो ये शनि ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रह पृथ्वी के सबसे करीब है? तो मार्स ग्रह जो है पृथ्वी के सबसे करीब है। अगला प्रश्न है, सौरमंडल की आकृति कैसी होती है? तो अंडाकार होती है। अगला प्रश्न है, धरती का गर्भ कैसा है? तो यह ठोस है। अगला प्रश्न है, धरती के कौन से भाग भूचाल के लिए उत्तरदायी है? तो लिथोस्फीयर। अगला प्रश्न है, कौन सी गैस सबसे अधिक ग्रीन हाउस का असर दिखाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, किस किस फसल की मिट्टी की नाइट्रोजन में वृद्धि होती है? तो मटर की जो फसल है उसमें नाइट्रोजन की क्या होती है? वृद्धि होती है। अगला प्रश्न है, रबड़ को कड़ा करने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो सल्फर को मिलाया जाता है। और मैं अब तक 1700 कराया हूं, ये 5-6 बार आ चुका होगा, तो आप लोग सोचो कि ये प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, किस धातु से अधिकतम विष फैलता है? तो लेड से। अगला प्रश्न है, रेडिएशन प्रदूषण से कौन सा रोग होता है? तो चमड़ी का जो कैंसर होता है वही होता है। अगला प्रश्न है, भारत द्वारा किस उपग्रह का प्रयोग मौसम की जानकारी के लिए किया जाता है? तो I R S I B है, इसी का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत अंतरिक्ष युग में कब शामिल हुआ? तो हम लोग 1975 ईस्वी में शामिल हुए थे। अगला प्रश्न है, समुद्र के पानी में सबसे अधिक लवण कौन सा है? तो सोडियम क्लोराइड। अगला प्रश्न है, ओजोन परत कौन सी किरणें को समा लेती है? तो पराबैंगनी किरणें को समा लेती है। अगला प्रश्न है, पहला उपग्रह कब छोड़ा गया था? तो सत्रह सौ उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को पहला उपग्रह उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को छोड़ा गया था। अगला प्रश्न है, लौह अयस्क प्रकृति में किस अवस्था में पाए जाते हैं? तो यह ऑक्साइड के फॉर्म में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, जीवन के लिए सबसे विषैली गैस कौन सी है? तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड है। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में जाने वाला सबसे पहला व्यक्ति कौन है? तो यूरी गागरिन, ठीक है। अगला प्रश्न है, गैगरिन हो गया, यूरी गागरिन होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा पदार्थ पोषक नहीं है? तो ये हार्मोन है जो पोषक नहीं होता है। अगला प्रश्न है, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो ये एक सौ उनचास मिलियन किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, कौन सी ग्रह सूर्य की एक बार परिक्रमा करने में अठासी दिन लगाता है? तो बुध ग्रह। अगला प्रश्न है, भारत का प्रमाणिक देशांतर क्या है? तो बेरासी डिग्री, बेरासी डिग्री नहीं, एग्जैक्टली साढ़े बेरासी डिग्री होगा। अगला प्रश्न है, लेकिन क्वेश्चन में था यही था, ठीक है, बेरासी डिग्री था इसलिए उसको ले लिया है। चलो अगला प्रश्न है, ज्वालामुखी निर्मित स्थल कृति को क्या कहते हैं? तो कॉरिडोर बोलते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी समुद्र में मिलने से पहले एक विस्तृत मरुस्थल से गुजरती है? तो कोलोराडो। अगला प्रश्न है, जो चट्टान स्लेट में परिवर्तित हो जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे सैल बोलते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में गंगा की दक्षिणी सहायक नदियां कौन कौन है? तो सोन और पुनपुन है। अगला प्रश्न है, सीमेंट उद्योग झारखंड में कहाँ है? तो सीमेंट उद्योग झारखंड में सिंदरी और झिकपानी में स्थित है। अगला प्रश्न है, अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म स्थान? तो ये मध्य प्रदेश में जन्म हुए थे। अगला प्रश्न है, फील्ड मार्शल की पदवी पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो मोने कार्स थे। अगला प्रश्न है, उड़ीसा से बिहार को कब अलग किया गया? तो 1936 ईस्वी में। कभी बिहार से उड़ीसा को कब अलग किया गया ऐसा आता है तो आप लोग उतना मत ध्यान देना किसको कब अलग किया गया, सीधा उड़ीसा और बिहार में दो रिलेशन है, ठीक है, एक 1912 का और एक 1936 का। चलो अगला प्रश्न है, आर डी बनर्जी द्वारा मोहनजोदड़ो की खोज कब की गई? तो 1922 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, आज़ाद हिंद फौज की गठन कब हुआ था? तो 1942 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर पहली बार विजय कब प्राप्त हुई? तो यह मई उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। अगला प्रश्न है, मार्टिन लूथर किंग कहाँ के निवासी थे? तो ये यूएसए के निवासी थे। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के अंग्रेज अनुयायी कौन थे? तो एंड्रूज थे। अगला प्रश्न है, भारत की राजधानी दिल्ली कब स्थानांतरित की गई? तो यह 1911 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, जालियांवाला बाग हत्याकांड के समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। अगला प्रश्न है, अकबरनामा किसने लिखी थी? तो अबुल फजल ने लिखी थी। अगला प्रश्न है, भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी का अवतरण कब हुआ था? तो चंपारण सत्याग्रह आंदोलन के समय, और चंपारण सत्याग्रह आंदोलन 1917 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, चकमा शरणार्थी कहाँ से आए थे? तो यह बांग्लादेश से आए हुए थे। अगला प्रश्न है, पोखरण जहां आणविक परीक्षण किए गए कहाँ अवस्थित है? तो राजस्थान के जैसलमेर में, और जो हम लोग पहला किए थे वो 1974 को और दूसरा उन्नीस अठानवे ईस्वी में किए थे। अगला प्रश्न है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, ठीक है। अगला प्रश्न है, ब्रह्म समाज किनके द्वारा स्थापित किया गया था? तो ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय के द्वारा। अगला प्रश्न है, किस पुस्तक से वंदे मातरम उद्धृत किया गया है? तो आनंद मठ से। अगला प्रश्न है, वाल्मीकि द्वारा रामायण की रचना किस भाषा में हुई थी? तो यह संस्कृत में हुई थी। अगला प्रश्न है, जय जवान जय किसान किस किसने कहा था? तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था। अगला प्रश्न है, विद्युत लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो एडिसन ने किया था। अगला प्रश्न है, आंवला में कौन सा विटामिन पाई जाती है? तो विटामिन सी पाई जाती है। अगला प्रश्न है, खरे के संकेत के लिए लाल बत्ती क्यों लगाया जाता है? खतरे के संकेत के लिए लाल बत्ती क्यों लगाया जाता है? क्योंकि इसका न्यूनतम बिखराव होता है, इसीलिए। अगला प्रश्न है, स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित समाज कौन सा था? तो वो आर्य समाज था। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ जो इक्कीस ईस्वी में घटित मोपला आंदोलन किस आंदोलन की शाखा थी? तो यह असहयोग आंदोलन की शाखा थी। अगला प्रश्न है, उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वो बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। अगला प्रश्न है, जिस व्यक्ति को दूर की चीजें देखने में दिक्कत होती है उसे किस किसे किसकी आवश्यकता होती है? तो नतोदर लेंस ताल की, ठीक है। अगला प्रश्न है, ध्वनि सर्वाधिक गति से किस में चलती है? तो इस्पात में चलती है। अगला प्रश्न है, कबूतर किसका प्रतीक है? तो शांति का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, किस वस्तु का भार न्यूनतम होगा अगर उसे कहाँ रखा जाए? तो किसी वस्तु का भार न्यूनतम होगा पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाएगा तब। अगला प्रश्न है, सूर्य सेल यानी सोलर सेल क्या परिवर्तित करती है? तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होता है? तो यह दूरी का इकाई होता है। अगला प्रश्न है, हरा घर जिसे ग्रीन हाउस का प्रभाव कैसे होता है? ग्रीन हाउस भी बोलते हैं, उसका प्रभाव कैसे होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड की परत वायुमंडल में होने से। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में पहले मानव निर्मित सैटेलाइट का नाम क्या था? तो स्पुतनिक था। अगला प्रश्न है, किसी किसी तत्व का परमाणु संख्या तेरह है तो उसका संयोजकता क्या होगी? तो इसका संयोजकता आपको तीन होगा, ये माइनस नहीं है, ये तीन है, ठीक है। अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन के किस यौगिक का प्रयोग सूखे सेल को बनाने में किया जाता है? तो अमोनियम क्लोराइड। अगला प्रश्न है, पराजारण एक प्रक्रिया है जिसमें परमाणु या आयन क्या देता है? तो इलेक्ट्रॉन देता है। अगला प्रश्न है, बेकिंग सोडा का सही सूत्र क्या है? तो N A H C O three. अगला प्रश्न है, कार्बन की संयोजकता अपने कार्बनिक यौगिक में कितनी होती है? तो ये चार होती है। अगला प्रश्न है, मीथेन में कार्बन हाइड्रोजन बंध कितना का कोण बनाता है? तो एक सौ नौ पॉइंट टू एट मिनट, एक सौ नौ डिग्री और अट्ठाईस मिनट, ठीक है। इसको याद रखना है, बहुत बार आया एग्जाम में। अगला प्रश्न है, कौन टिंडल प्रभाव दिखाता है? तो कोलाइडल के कण दिखाते हैं। अगला प्रश्न है, हीमोग्लोबिन किसका उदाहरण है? तो वह प्रोटीन का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, क्वाशियोरकर की बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? तो यह प्रोटीन की कमी के कारण होती है और बच्चों में होने वाला बीमारी है। अगला प्रश्न है, अमोनियम सल्फेट उर्वरक का बार बार प्रयोग एक ही भूमि में करने से क्या होगा? तो अम्लीय हो जाता है। अगला प्रश्न है, चूहों को मारने की दवा को क्या कहते हैं? तो जिंक फॉस्फेट कहते हैं। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र का दस प्रतिशत नियम किसने दिया था? तो ये गिंडमैन ने दिया था। अगला प्रश्न है, प्लाज्मा झिल्ली का मुख्य कार्य क्या है? तो जीव कोश की रासायनिक रचना ठीक करना है।
अगला प्रश्न है, ऑक्सिन क्या है? तो ऑक्सिन हार्मोन्स है। अगला प्रश्न है, गुर्दे के इलाज में डायलिसिस का प्रयोग किस सिद्धांत पर काम करता है? तो ये रासाकर्षण पे। अगला प्रश्न है, एंजाइम की रचना किसमें, किससे होती है? तो अमीनो अम्ल से होती है। अगला प्रश्न है, पिरामिड के द्वारा पारिस्थितिकी विज्ञान के अध्ययन का आविष्कार किसने किया? तो एल्टन ने किया था। अगला प्रश्न है, हो विद्रोह कब हुआ था? तो 1820 से 21 ईस्वी के दौरान हो विद्रोह हुआ था। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी तथा उनके सहयोगियों की 1942 ईस्वी में धरपकड़ में धरपकड़ में बिहार में दंगे हुए, जिसमें रेल सेवा ठप हो गया। इसमें अधिकतम प्रभावित जिला जो था उसका नाम बताना है, तो पटना जिला हुआ था। अगला प्रश्न है, 6 जुलाई 1942 को वर्धा में महात्मा गांधी ने कांग्रेस की कार्यकारिणी समिति में अपने भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की, तब उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, ठीक है। अगला प्रश्न है, फ्रंटियर गांधी का असली नाम क्या था? तो अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान। अगला प्रश्न है, 1923 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो स्वामी श्रद्धानंद के। अगला प्रश्न है, भारतीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गरमपंथियों के प्रभावाधीन कब आया? तो 1914 ईस्वी के बाद आया था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय सेना की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो 1943 ईस्वी में, जिसको आईएनए भी बोलते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक आ, क्या थे? तो एक असैनिक सेवक थे। अगला प्रश्न है, भगत सिंह राजगुरु सुखदेव की फांसी कब दी गई? तो इनको मार्च 1931 ईस्वी में फांसी दी गई। अगला प्रश्न है, स्वराज पार्टी का गठन किस आंदोलन की असफलता के कारण हुआ? तो असहयोग आंदोलन के असफलता के कारण हुआ था। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ, उसका अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो महात्मा गांधी जी को चुना गया था। अगला प्रश्न है, लंदन में जनरल डायर को किसने गोली मारी थी? तो ऊधम सिंह ने गोली मारी थी। अगला प्रश्न है, आईएनए की स्थापना कहाँ हुई थी? तो यह सिंगापुर में हुआ था। अगला प्रश्न है, 1908 ईस्वी में बाल गंगाधर तिलक को जेल कितने वर्षों के लिए हुई थी? तो छः वर्षों के लिए हुई थी। अगला प्रश्न है, अधिकतर नरमपंथी नेता किस क्षेत्र से थे? तो वह शहरी शहरी क्षेत्र से थे। अगला प्रश्न है, भारत में सिलिकॉन घाटी का नाम किसे दिया गया है? तो बेंगलोर को दिया गया। अगला प्रश्न है, रामेश्वरम किस राज्य का हिस्सा है? तो तमिलनाडु राज्य का हिस्सा। देखो दो तीन दिन से मैं बिजी था तो मैं बहुत सारे कमेंट्स का आंसर नहीं दे पाया हूँ। मैं आज रात में सारे पीडीएफ और सारे कमेंट्स को आप लोग का रिप्लाई करूँगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। और आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो, इस वीडियो को आप अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाओ, ताकि वो भी जो गलतफहमी आज तक टीचरों ने बना रखा है, मार्केट का जो हाल कर रखा है, ठीक है, तो वो सब चीज़ खत्म हो जाए। यार मैंने एक, एक मतलब क्या बोलूँ, एक साल में मैंने पाँच छः से छः एग्जाम को क्रैक किया है, आप लोग भी कर सकते हो, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा कि मुझे किस क्षेत्र में मेहनत करना है, कहाँ पे मेहनत करना है, किसको छोड़ना है। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।